हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन भर्ती 2017 के सितंबर महीने से चल रही है। एडवर्टीज़मेंट सितंबर 2017 में आया था। उसके बाद मार्च में कांस्टेबल ड्राइवर की भर्ती स्टार्ट हुई। एनिमल ट्रांसपोर्ट की भर्ती भी इस दौरान होती है, वो फाइनल हो चुकी है। उनके ज्वाइनिंग अभी 15 जून से उनकी ज्वाइनिंग हो जानी है। ये हमारा जो आईटीबीपी की जो भर्तियाँ हैं, इसमें क्या होता है कि आपके डॉक्यूमेंटेशन लास्ट में चेक होते हैं। डॉक्यूमेंटेशन से पहले आपका फाइनल मेरिट बन जाता है, क्योंकि main list plus extended list. तो मैन लिस्ट में आप हैं तो इसका मतलब आप 100% श्योर हैं कि आप भर्ती हो जाएंगे। मेडिकल फिट होते ही आप भर्ती हो जाएंगे। 100 कैंडिडेट लेना है तो 120 कैंडिडेट का लिस्ट बनता है, जिसमें से 100 का मैन लिस्ट है और 20 कैंडिडेट का एक्सटेंडेड लिस्ट है। 20 एक्सटेंडेड तब आ पाएंगे जब मैन में से कोई कैंडिडेट आउट हो जाता है। ये रूल है आईटीबीपी फोर्स का। अब यहाँ पर देखिए ओबीसी क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर कि ओबीसी रिजर्वेशन के लिए आपको क्या चाहिए। आपको क्रीमी लेयर होंगे तो भी क्या आपको ओबीसी में शामिल कर लिया जाएगा, या आप एनसीएल हैं, नॉन क्रीमी लेयर होना चाहिए। तो उसके लिए हम एडवर्टीज़मेंट आपको दिखाते हैं। उसके पहले आपको एक बात बता दूं कि ये जो गलती है ओबीसी क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर की, इस गलती की जानकारी एक्चुअली रिजल्ट आने के बाद होती है। और रिजल्ट आने के बाद जब डॉक्यूमेंटेशन में आपको आउट किया जाता है, उस समय आप ये समझिए कि मतलब कि आपका जो कहते हैं कि पैरों के तले ज़मीन खिसक जाना, कि आपको ये नहीं लगता कि मैं, मैं अब क्या करूं, कुछ समझ नहीं आएगा। और मैं आपको एक पूरा उदाहरण दिखा देता हूं कि एक कैंडिडेट जो है वो जिसको कहते हैं कि सब कुछ हो चुका है, कहते हैं 48 मार्क्स है और ट्रेड में भी बहुत अच्छा मार्क्स है, ट्रेड्समैन कैंडिडेट की ट्रेड में भी 30 प्लस मार्क्स है और वो कैंडिडेट 100% श्योर है कि मैं भर्ती हो जाऊंगा, लेकिन किस वजह से वो भर्ती नहीं हो पाएंगे वो आपको दिखा देता हूँ। ऐसी गलती आप पहले अपने डॉक्यूमेंट्स आप चेक कीजिए कि कहीं आपने तो वो गलती नहीं की है। और जो आप देख रहे हैं कि अब कुछ नहीं हो सकता, आप में से कुछ आपके साथी ऐसे हैं कि जिन्होंने कंट्रोल रूम में फ़ोन किया और वहाँ पर पूछा कि मेरे से गलती होगी। आपसे गलती नहीं होगी, आपने किया है गलती। आप, आप ये कोई नहीं मानेगा कि आपसे गलती हो गई, ये कोई नहीं मानेगा कि आप फॉर्म फिल करना आपको नहीं आता, कंप्यूटर ऑपरेटर आपने फिल करवाया, गलती हो गई तो अब क्या किया जाए उसका। क्योंकि जब आप फाइनल रिजल्ट आने के बाद में आप आउट हो जाते हैं, उसके बाद उसका क्या समाधान होता है, तो उससे पहले क्या सॉल्यूशन उसका हो सकता है। फाइनल रिजल्ट आने के बाद में इसका सॉल्यूशन जो है वो बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि एक आपको डॉक्यूमेंट में आउट किया जाएगा वहाँ पे।
ओबीसी क्रीमी लेयर और non creamy layer representation for correction, कुछ हमारे साथियों ने रिप्रेजेंटेशन किया, उन्होंने इसका दरख्वास्त लगाया है आईटीबीपी मुख्यालय में, वो हमसे पूछते भी हैं कि ये क्या मैंने सही लगाया है। अब यहाँ पर देखिए हम आपको दिखाते हैं सबसे पहले तो एडवर्टीज़मेंट। ये है आईटीबीपी कांस्टेबल ड्राइवर 134 वैकेंसी वाला जो एडवर्टीज़मेंट है। यहाँ पर ओबीसी में साफ लिखा हुआ है कि ओबीसी का 14 वैकेंसी है, उसका रिजर्वेशन यदि आपको चाहिए तो आपको नॉन क्रीमी लेयर होना चाहिए, और जो आपका ओबीसी सर्टिफिकेट बना हुआ होता है उसमें साफ लिखा हुआ था कि ये क्रीमी लेयर श्रेणी के सदस्य नहीं है। कुछ साथियों को ये भी डाउट था कि ओबीसी क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट अलग अलग बनता है। जो आपका जो भारत सरकार का रिजर्वेशन जो है, रिजर्वेशन के लिए आप जो सर्टिफिकेट बनवाते हैं वो पूरे भारत में एक ही उसका प्रोफॉर्मा है। वो किसी किसी स्टेट में ऑनलाइन बनता है, किसी में वो ऑफलाइन बनता है। उसमें सबसे नीचे साफ लिखा है उसमें कि ये ओबीसी क्रीमी लेयर के सदस्य नहीं है। क्रीमी लेयर के सदस्य नहीं है तो इसका मतलब ये क्या है, नॉन क्रीमी लेयर है। अब नॉन क्रीमी लेयर का जो है प्रॉब्लम वो है कहाँ आएगा वो आपको दिखाते हैं। देखिए एज फैक्टर, एलिजिबिलिटी कंडीशन क्या है ड्राइवर में है 21 से 27 ईयर्स। कब से मांगा गया था? ये मांगा गया था 15 मार्च 2018, यानी कि 15 मार्च 2018 को आप 21 से कम और 27 से अधिक आप नहीं होना चाहिए। यदि 27 से आप अधिक हैं तो आप एससी, एसटी और ओबीसी इन रिजर्व कैटेगरी के आप मेंबर होने चाहिए। इनके सर्टिफिकेट आपके पास में होने चाहिए। अभी आप पूरा चरण आप पूरा पास कर लेते हैं, फाइनल मेरिट तक आप पहुंच गए, आप टॉपर हैं, ड्राइवर भर्ती में आप टॉपर हैं, लेकिन एक गलती जो है वो आपको आउट करवा देगी। कौन सा? ये creamy layer, non creamy layer का। अभी देखिए हम आपको एक दिखाते हैं ट्रेड्समैन का। ये ट्रेड्समैन का एडवर्टीजमेंट है। इसमें टेलर, गार्डनर, कॉबलर, ये तीन जो ट्रेड हैं ये एक्चुअली ट्रेड नहीं होते हैं, ये स्किल होता है, स्किल वर्कर्स होते हैं, ये टूल्स होते हैं इनके। और बाकी ट्रेड्समैन में कौन आता है? ये आता है। तो जो हमारा एक, एक पॉइंट हमारा और चल रहा है कि ट्रेड टेस्ट नहीं होना चाहिए, जबकि स्किल टेस्ट या स्किल टेस्ट नहीं होना चाहिए, ट्रेड टेस्ट होना चाहिए। उसको भी हम अलग से डिस्कस करेंगे। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ओबीसी क्रीमी लेयर और नॉन क्रीमी लेयर की। ये जो है रिजर्वेशन स्टेटस, इसमें ओबीसी, अब ओबीसी जो है उसमें गार्डनर की हम बात करें तो गार्डनर में देखिए कितना है, मेल कैंडिडेट्स के लिए 8 वैकेंसी है। अब यदि कोई ओबीसी क्रीमी लेयर होता है तो वो क्या होगा कि वो यहाँ शिफ्ट हो जाते हैं, वो जनरल में शिफ्ट हो जाते हैं। यूआर से एक कैंडिडेट यदि आवेदन करता तो वो आवेदन नहीं कर सकता था, वो भी आपको दिखा दिखा देते हैं।
अब जो एडवर्टीज़मेंट है, कुछ हमारे साथी जो है वो कमेंट करके हमें कहते हैं कि आप एडवर्टीज़मेंट पढ़ के भी वीडियो बनाओ। देखिए, हम पूरा एडवर्टीज़मेंट पढ़ के उसको डिस्कस करके और उसके बाद ही वीडियो बनाते हैं। कुछ हमारे साथी जो हैं वो कहते हैं ना कि बड़ा खफा हो जाते हैं हमसे। चलिए कोई बात नहीं, देखिए उनकी जो है शिकायतें अपनी जगह जायज़ हैं, वो भी हमारे साथी हैं। अब हम बात करते हैं जो स्किल्ड जो ट्रेड हैं हमारे, कौन कौन से हैं, कांस्टेबल, टेलर, गार्डनर और कॉबलर। इनमें आयु सीमा क्या थी? आयु सीमा थी इसमें 18 से 23 साल। अब 18 से 23 साल जो है तो जाहिर सी बात है कि एक कैंडिडेट जो ओबीसी है वो कहाँ तक फिल कर सकता है, वो 26 तक फिल कर सकता है। और यदि यूआर है तो वो कहाँ तक फिल कर सकता है, वो 23 तक फिल कर सकता है। और ओबीसी क्रीमी लेयर कर दिया तो वो किस में काउंट हो जाएगा, वो यूआर में काउंट हो जाएगा। आयु सीमा का निर्धारण कहाँ से किया गया है? आयु सीमा का निर्धारण किया गया 7 सितंबर 2017 से, यानी 7 सितंबर 2017 को एक कैंडिडेट कॉबलर, गार्डनर और टेलर में आवेदन करने के लिए उसका आयु कितना होना चाहिए, 18 से 23 साल होना चाहिए। अब एक कैंडिडेट ओबीसी हैं, एक्चुअली ओबीसी हैं, उनका हम आपको दिखा देते हैं। ये ओबीसी कैंडिडेट हैं। ओबीसी में इन्होंने क्या किया, ओबीसी क्रीमी लेयर। अब ये ओबीसी क्रीमी लेयर मैंने, मेरा गलती से हो गया या मैंने गलती से कर दिया, अब इसको रेक्टिफाई करने का अधिकार किसके पास में है? अधिकार सक्षम प्राधिकारी आईटीबीपी के पास में है। लेकिन उसके लिए अब इनका नुकसान कहाँ होगा वो मैं आपको बता देता हूँ। बीस सात उन्नीस सौ तिरानवे, बीस सात उन्नीस सौ तिरानवे वापस आपको एडवर्टीजमेंट दिखाते हैं। देखिए डेट ऑफ बर्थ क्या है, बीस सात उन्नीस सौ तिरानवे। ओबीसी से ही आवेदन कर सकते हैं, लेकिन ओबीसी क्रीमी लेयर से नहीं कर सकते, क्योंकि बीस सात उन्नीस सौ तिरानवे अट्ठारह से तेईस साल, तो इनका सात नौ यानी कि आठ सितंबर चौरानवे, चौरानवे प्लस तीन ये हो गया सत्तानवे। ये बात आपको समझ आ रही होगी कि ये यदि इनका डेट ऑफ बर्थ आठ नौ उन्नीस सौ चौरानवे तक होता है ओबीसी कैंडिडेट, तभी वो इस इन ट्रेड्स में आवेदन कर सकते हैं, वरना उनको किस में करना था, इन ट्रेड में करना था। अब ओबीसी का स्टेटस तो इनका चला गया, किस वजह से चला गया, देखिए ये गए यहाँ पे ओबीसी क्रीमी लेयर हो गए, तो क्रीमी लेयर हो गए तो ये किस में काउंट हो जाते हैं, ये जाते हैं ऑटोमेटिक यूआर में। वो नीचे लिखा हुआ है, साफ लिखा हुआ है विज्ञापन में कि ओबीसी क्रीमी लेयर स्टेटस जो है वो आपको रिजर्वेशन लेना है आपको ओबीसी का, तो आपको नॉन क्रीमी लेयर का सर्टिफिकेट आपको देना होगा, अन्यथा आप यूआर में चले जाते हैं। अब ये कैंडिडेट एक्चुअली फॉर्म नहीं भर सकते थे, ये ओवर एज हो गए थे, यूआर में नहीं फिल कर सकते थे, ये सिर्फ और सिर्फ ओबीसी में कर सकते थे।
आठ कैंडिडेट लेने हैं। अब ये कहते हैं कि मुझे 48 मार्क्स है और मुझे 30 प्लस है। यदि हम 30 भी मानते हैं कि 30 है इनको, 30 पॉइंट कुछ ये बताते हैं। अब 48 और 30 प्लस मार्क्स कितना होता है आप समझ सकते हैं। पहले आठ कैंडिडेट जो हैं उनमें हो सकता है ये टॉपर होंगे ओबीसी में, लेकिन ये ओबीसी से निकल जाएंगे। अब इनका, इनको झटका कब लगेगा? इनको झटका लगेगा जब रिज़ल्ट निकल जाएगा। बहुत अच्छी बात है, मैं सेलेक्ट हो गया, मैं पहले मेडिकल फिट हो चुका हूँ, मैं मेडिकल फिट हो जाऊँगा। मेरा दो बार मेडिकल हो चुका है, आर्मी में भी हो चुका है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाते हैं, उस समय क्या होगा प्रॉब्लम कि वहाँ पर ओबीसी सीएल की वजह से इनको कहा जाएगा कि आप तो यूआर में काउंट होंगे, लेकिन यूआर से ये क्यों बाहर हो जाते हैं? ये यूआर से इसलिए बाहर हो जाते हैं कि बीस सात उन्नीस सौ तिरानवे इनका डेट ऑफ बर्थ है। बीस सात उन्नीस सौ तिरानवे से ये यूआर से फॉर्म नहीं अप्लाई कर सकते, क्योंकि तेईस साल तक ही यूआर से आवेदन कर सकते थे। तो अभी आप खुद समझ सकते हैं कि ओबीसी सीएल और एनसीएल का जो पॉइंट है वो हमने क्यों, हमने आपको आपके लिए वीडियो बनाया। ये अब कुछ कैंडिडेट्स का ये कहना है कि अब कुछ नहीं हो सकता। देखिए, अब कुछ नहीं हो सकता तो अब जैसे इन्हीं का हम उदाहरण लेते हैं, ये मिस्टर ए, यदि हम इनको कहें कि इनका नाम हमने हटा दिया कि मिस्टर ए जो हैं, इनका ही हम उदाहरण लेते हैं कि ये यूआर में ये इसलिए नहीं जा सकते कि इनका आयु जो है वो ज़्यादा हो गया ओबीसी, और ओबीसी में ये इसलिए नहीं फिट भर्ती हो पाएंगे क्योंकि इन, इन्होंने क्रीमी लेयर जो है वो स्टेटस शो कर दिया, यानी कि ओबीसी का अधिकार इन्होंने क्रीमी लेयर शो करके छोड़ दिया और आयु सीमा ज़्यादा हो गई, इसलिए ये यूआर में काउंट नहीं हो सकते। तो टॉपर होते हुए भी एक कैंडिडेट जो है वो देखिए कैसे उसको पटका जाएगा, कैसे पछाड़ लगेगी, वो आप खुद समझ सकते हैं कि जिसको कहा कि मंजिल पर पहुंचने से पहले ही एक ऐसा तूफान आएगा कि वो तूफान जो है वो इनके सारे सपने धराशायी कर देगा। अब इसका सॉल्यूशन क्या हो सकता है? सॉल्यूशन देखिए, जिनको पता था उन्होंने सॉल्यूशन के लिए दरख्वास्त पहले ही दे दी। अब आप लोग ये पूछते हैं कि मैं दरख्वास्त दे देता हूँ, उसके बाद में क्या मेरा सॉल्यूशन हो जाता है? देखिए, सॉल्यूशन आपका दरख्वास्त देने के बाद में नहीं होता है तो आपका एक अधिकार बनता है, आप उस रास्ते पर आप चले गए, यानी कि आपने करेक्शन के लिए अपना दावा पेश कर दिया। अब ऐसे बहुत सारे फैसले जो हैं वो एसएससी जीडी में हुए, जिसमें एक कैंडिडेट ने डिस्ट्रिक्ट गलत फिल कर दिया था, स्टेट कोड गलत फिल कर दिया था।
जो कैटेगरी जो था वो गलत फिल कर दिया था, उनका, उनको एसएससी कांस्टेबल जीडी में रिजेक्ट कर दिया गया था उनको। लेकिन उन कैंडिडेट्स ने अप्रोच किया कहाँ पे, जब कोई नाइंसाफ़ी होती है तो कहाँ अप्रोच करेंगे आप? ज़ाहिर सी बात है हमारी न्यायपालिका, हमारा जुडिशरी सिस्टम किसके लिए बना है, वहाँ जाएँगे। वहाँ जाएँगे तो वहाँ पर ये सब चीज़ें देखी गई कि कैंडिडेट गांव का रहने वाला है, उसको नहीं पता है, कंप्यूटर ऑपरेट नहीं करना था। कंप्यूटर लिटरेसी हमारे देश में इस कदर नहीं है कि हर कैंडिडेट के पास में अपना कंप्यूटर हो। और ये जो कांस्टेबुलरी में जो कैंडिडेट्स आते हैं ये तो सभी रूरल इंडिया से आते हैं, उसके आधार पर वो रिट पिटीशन जो है उनकी अलाउ हुई और वो भर्ती प्रक्रिया में शामिल हुए। तो यदि आपने देखिए ये खड्डा आपने खोद लिया, जिसको कहते हैं नासमझी में, या आपको पता नहीं था, या आप कंप्यूटर ऑपरेटर को आप कंप्यूटर ऑपरेटर को आप अपना डॉक्यूमेंट्स देकर घर चले गए, सिग्नेचर कर दिया, फ़ोटो दे दिया, पैसा दे दिया उसको कि मेरा फॉर्म फिल कर देना, मेरा माली से फॉर्म फिल कर देना। उसने माली से फॉर्म फिल कर दिया, लेकिन उसने यहाँ पर ये नहीं देखा, ये उसको भी नहीं पता था। तो ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ देखिए दोस्तों आपको जागरूक करने के लिए बनाए जा रहे हैं। इसमें बहुत सारे साथियों को आपत्ति होती है। आपत्ति देखिए इसलिए होती है कि कुछ हमारे साथी ऐसे हैं कि वो ये चाह रहे हैं कि अब ये भर्ती जल्द से जल्द हो जाए। देखिए इस तरह के जो OBC creamy layer, non creamy layer, इनसे भर्ती प्रक्रिया पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। यदि ये कोई कैंडिडेट अपना दावा पेश करता है तो वो उसका इंडिविजुअल उसका पॉइंट है, उससे पूरी भर्ती प्रक्रिया पर कोई फ़र्क नहीं पड़ना है। ये आश्वस्त करता हूँ मैं आपको। भर्ती प्रक्रिया आपकी जो लेट हो रही है उसकी वजह है, उसकी बहुत सारी वजह है उसकी, और वो हम समय पर आपको वीडियो बनाकर आपके लिए लेकर आएंगे। आपके कुछ साथी ऐसे हैं कि जो दिल्ली में कुछ सेंटर्स पर जो ऑनलाइन हुआ था आपका एग्ज़ाम, सीबीटी हुआ था, वो सेंटर पे एग्ज़ाम नहीं हो पाया था, वो कैंडिडेट ऑलरेडी रिप्रेजेंटेशन दे चुके हैं वो, क्योंकि उन और कुछ ऐसे हैं साथी जिनको पंद्रह ही क्वेश्चन उनके ऑप्ट हो पाए थे, उसके बाद में उनके कंप्यूटर बंद हो गए। तो उनका क्या समाधान होगा? क्या वो लोग अपना, अपने हक की लड़ाई नहीं लड़ेंगे? और वो फाइट शुरू कर चुके हैं वो। तो हमारे वीडियो से देखिए भर्ती प्रक्रिया पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हमारे वीडियो से मैं आपको ये आश्वस्त करता हूँ कि हम दो कैंडिडेट को भी यदि ओबीसी, एनसीएल, सीएल वाले जो हैं वो भर्ती हो जाएंगे तो वो जीवन में हमें याद रखेंगे कि वो चैनल की वजह से हमने एक करेक्शन के लिए दरख्वास्त दे दिया था और हम सेलेक्ट हो गए। वरना आउट हो गए तो उसके बाद उनको ये जो अभी जो simple application, simple representation, simple दरख्वास्त में जो अभी काम हो रहा है उसके लिए उनको ऑनरेबल हाई कोर्ट को अप्रोच करना होगा और वो प्रक्रिया बहुत लंबी हो जाएगी। उससे भी भर्ती प्रक्रिया पर फ़र्क नहीं पड़ता है। भर्ती शुरू हो गई है, भर्ती आपकी पूरी होगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात और बता दूं कि अब कुछ हमारे साथी जो है वो कमेंट करते हैं कि आप जो करते हो उससे ये जो आप वीडियो बनाते हो उससे भर्ती कैंसिल हो सकती है। देखिए कैंसिल का तो पहले से ही ऑलरेडी लिखा हुआ है एडवर्टीजमेंट।
कि कैंसिल हो सकती है और बिना किसी कारण के कैंसिल हो सकती है, वो तो सब लिखा हुआ है। देखिए ITBP also reserves the right to cancel और postpone the recruitment at any stage without assigning any reason. बिना कोई कारण बताए हुए आईटीबीपी के पास में ये अधिकार है कि आईटीबीपी उसको कैंसिल कर सकती है या पोस्टपोन कर सकती है। उसमें आप कुछ नहीं कर पाएंगे, हम कुछ नहीं कर पाएंगे, हम तो कुछ नहीं कर सकते वैसे भी, हम तो सिर्फ वीडियो बना सकते हैं आपकी जानकारी के लिए। आपको अच्छा लगता है तो आप कमेंट अच्छा कीजिए, आपको बुरा लगता है आप बुरा भी कीजिए। आप वीडियो देखते हैं उसके लिए हम आपका धन्यवाद करते हैं। जय हिंद।